नमस्कार दर्शकों, मैं हूँ यथार्थ सिंह सेंगर। आप देख रहे हैं challenge news 24 में आपका स्वागत। चलो नजर डालते हैं आज की एक अहम।
बेजुबान पक्षियों के लिए बरगद के पेड़ में फैलाए जाल को खाकी ने निकाला। खाकी वर्दी की मानवता ने किया पंछियों का विधि विधान से अंतिम संस्कार। जेरोन थाना अंतर्गत कोयली में राकेश कुशवाहा ने बरगद के पेड़ के ऊपर जाल डाल रखा था, जिसमें बेजुबान पक्षी मर रहे थे। उक्त सूचना पर पुलिस अधीक्षक निवाड़ी आलोक कुमार सिंह को लगी तो उन्होंने तुरंत एसडीओपी पृथ्वी पर संतोष पटेल को मौके पर भेजा। एसडीओपी और थाना प्रभारी जेरन सुरेंद्र यादव जवानों को लेकर कोयली के खेतों में तालाब के पास पहुँचे। इंसान बेजुबान नादान पुलिस सबकी सुनती है, जहाँ बरगद का नया पेड़ जो अपनी युवावस्था में है और पक्षियों का आकर्षण का केंद्र था, विभिन्न प्रकार के पंछियों ने बास बना रखा था। एक निर्दयी इंसान को पक्षियों की चहचहाहट रास नहीं आई और उसने अपनी तुच्छ नियत का परिचय देते हुए पेड़ के ऊपर नायलॉन के रेशे का जाल बिछा दिया, जिसमें कई प्रकार के सुंदर रंग बिरंगे पक्षी जैसे नीलकंठ, तोता फंस गए और फड़फड़ाते रहे। उनकी कोई सुनने वाला नहीं था और वहीं पर तड़प तड़प कर मर गए और कुछ दिनों बाद सूख गए, लेकिन प्रकृति की रंगत अभी गायब नहीं हुई थी। पंछियों को देखकर लग रहा था मानो आराम से सो रहे हों। किसी और बेजुबान की जान जाती है, उससे पहले निवाड़ी पुलिस को खबर लग जाती है। तालाब किनारे पेड़ की डालियाँ तक पहुँच गईं। मौके पर पुलिस टीम के आरक्षक आकाश व ग्रामीणों की मदद से बरगद के पेड़ पर चढ़कर जाल को निकाला, जिसमें चार तोते फंसे हुए थे जो सूख चुके थे। उनको निकालकर वन विभाग को सूचित किया गया और वन विभाग के द्वारा अग्रिम कार्रवाई की जा रही है। आरोपी राकेश कुशवाहा के खिलाफ वन्य प्राणी संरक्षण अधिनियम उन्नीस बहत्तर के तहत कठोरतम कार्रवाई की जा रही है। आरोपी अभी फरार है। निवाड़ी पुलिस द्वारा किए गए मानवीय कार्य में आरक्षक महेंद्र परिहार, आकाश रिछारिया, कुमार शानू, राजेंद्र मालवीय तथा वन विभाग के अमले का विशेष सराहनीय योगदान रहा व जिनकी बदौलत पक्षियों के परों को आजादी मिली है। ओरछा से रमेश विश्वकर्मा की रिपोर्ट।
जेरोन थाने के कोयली ग्राम में पता चला कि कुछ व्यक्तियों द्वारा जाल लगाकर पशु पक्षियों को पकड़ के उनकी तस्करी की जाती है। ऐसी सूचना पर से जैसे पुलिस वहां पहुँची तो जाल वगैरह देखा, जाल में कुछ पक्षी मरे हुए थे। मगर उसके बाद ये सब जब्ती वगैरह की कार्रवाई करके और अग्रिम कार्रवाई के लिए फॉरेस्ट विभाग को सौंप दिया गया है। शीघ्र कार्रवाई हो रही है।